नमस्कार दोस्तों, धर्म रहस्य चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज का जो हमारा यह वीडियो है, आज इस बात पे है कि जो हमने शुरुआत की थी इस चैनल को बना के कि हम इसे जनमान्य सामान्य व्यक्तियों तक पहुंचाकर धर्म सनातन का प्रचार प्रसार करेंगे, लोगों की मदद करेंगे, मानवता और राष्ट्रवाद को आगे बढ़ाएंगे। तो उसी उद्देश्य को आगे रखते हुए ट्रस्ट का निर्माण किया गया। एक ऐसा एनजीओ बनाना जिसके माध्यम से देश और समाज की सेवा की जा सके और कुरीतियों को नष्ट किया जा सके। तो ऐसे ही प्रयास में आज हम लोग तैयार हो चुके हैं और हमारा ट्रस्ट बन चुका है, साथ ही उसका अकाउंट भी खुल चुका है। आपको अब अगर कोई भी धनराशि देनी है तो आप सीधे ट्रस्ट के अकाउंट में दे सकते हैं, किसी अन्य व्यक्ति को देने की आवश्यकता नहीं है। विश्वास के साथ भारत सरकार के जो नियमावली है उसी के आधार पर यह ट्रस्ट बनाया गया है और पूरी तरह से अब आपकी जो ये संस्था है वह सरकार की नज़रों में भी है, पूरा नियंत्रण है, सारी चीजें हैं, ताकि लोगों को यह विश्वास हो कि जैसे यूट्यूब पर कई लोग ठगने का काम करते हैं वैसा कुछ भी नहीं किया जा रहा है। अब हम लोग आते हैं अपने उद्देश्य के बारे में। यह सामान्य परिचय मैं आपको ट्रस्ट का दे रहा हूँ। कोटि की साधनाएं कर पाएंगे, ईश्वर के नजदीक पहुंच पाएंगे, इसके अलावा देश और समाज का भला भी कर पाएंगे। यह बात सुनने में अजीब लगती है, लेकिन दोनों चीजें एक संस्था, एक एनजीओ कर लेता है। तो इसीलिए सबसे पहले माता के मंदिर को बनाने से लेकर हम लोग शुरुआत करेंगे, क्योंकि माता पराशक्ति का, हालांकि वही माता पार्वती, वही माता लक्ष्मी, वही माता सरस्वती, वही माँ दुर्गा के स्वरूपों में तो उनके मंदिर बहुत सारे भरे पड़े हैं देश भर में, लेकिन उनका जो मूल स्वरूप है माता पराशक्ति, उसका कोई मंदिर पूरे देश में एक भी नहीं है। तो हम ट्रस्ट के माध्यम से सबसे पहले मंदिर निर्माण का कार्य ही करना चाह रहे हैं और इस मंदिर निर्माण के कार्य में प्रत्येक व्यक्ति का सहयोग मुझे अपेक्षित है। मैं चाहता हूं कि आप लोग दिल खोलकर इससे जुड़ें। तो दान देने से भी पहले मैं आप लोगों से हमारे ट्रस्ट में जुड़ने के लिए आग्रह कर रहा हूं। मैं चाहता हूं कि हर व्यक्ति जो भी धर्म रहस्य चैनल को देखता है, उसका सदस्य है, उसे पसंद करता है, इस ट्रस्ट में मात्र पाँच सौ रुपए देकर वार्षिक सदस्यता के रूप में जुड़ जाए। यह पाँच सौ रुपए जब ट्रस्ट के अकाउंट में जमा होंगे तो हमें आत्मबल मिलेगा, हम तैयार होंगे माता के मंदिर को बनाने के लिए। पहली, वह कैसे स्वस्थ रह सकते हैं इसकी विद्या प्रदान की जाएगी। बौद्धिक रूप से आप कैसे आगे बढ़ेंगे, यानी आपकी बुद्धि का स्तर तीव्र हो ताकि आप समाज को अपने नियंत्रण नहीं है, लेकिन फिर भी उसकी अपनी जो प्रसिद्धि है वो बढ़ेगी, उसकी कार्यक्षमता बढ़ेगी, उसके बौद्धिक स्तर बढ़ जाएगा, उसका ज्ञान का स्तर बढ़ेगा, उसका शरीर स्वस्थ रहेगा और स्वयं अपने लिए वह रोजगार भी निर्मित करेगा। लेकिन वह बात की बात है, क्योंकि मैं लालच देकर के काम कराना पसंद नहीं करता हूँ, लेकिन फिर भी बताना आवश्यक है क्योंकि आपको उद्देश्य तो पता होने ही चाहिए। तो ट्रस्ट की जहां भी शाखा आपके जिले में लगती है, आपके मोहल्ले में लगती है, आपके तहसील में लगती है, जहां के पदाधिकारी आप बनेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले ट्रस्ट का सदस्य बनना जरूरी है। तो आप सभी लोग जो ट्रस्ट का अकाउंट है, जो आपके स्क्रीन पे भी है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, इस पर आप मात्र पाँच सौ रुपए देकर वार्षिक सदस्यता प्राप्त कर सकते हैं और उसके बाद अपने अपने आईडी कार्ड भी बनवा सकते हैं। तो ये तो बात हो गई जुड़ने से। जैसे आप जुड़ते हैं, इसके बाद आप जहां भी शाखा लगेगी, जहां पर भी धर्म रहस्य सेवा ट्रस्ट की शाखा लगेगी, वहां पर आपको व्यक्तियों को बुलाना होगा, जो अध्यक्ष है वो सिखाएगा और उन सभी को मैं सिखाऊंगा। इस प्रकार से हम लोग एक पूरी चेन बनाएंगे और हर एक व्यक्ति तक ज्ञान, शक्ति, सामर्थ्य, धन, वैभव और मानव कल्याण, राष्ट्रवाद, सारी चीजें आपको सिखाई जाएंगी, जिससे आप बेहतर नागरिक बने, अपने साथ समाज का भी भला। तो शाखा जहां लगेगी वहां पर आपका हल्का फुल्का व्यायाम कराया जाएगा, आपको आपको मेडिटेशन हल्का फुल्का सिखाया जाएगा, प्रार्थना की जाएगी। इसके अलावा दिन भर की गतिविधियों की बात आप वहां पे करेंगे। आपको वहां पर एक प्रकार से मजबूत इंसान मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से बुलकर रखा जाएगा। सबसे अच्छी बात यह है कि जब एक सदस्य दूसरे सदस्य से मिलेगा तो एक दूसरे से एक जुड़ाव पैदा होगा। देखिए, मैं यहाँ बात स्पष्ट रूप से बता दूं, जो भी आपके ऊपर पदाधिकारी होगा उसे आप रात के 12 बजे भी अगर फोन करते हैं तो वह आपकी सेवा में तत्पर रहेगा। इससे क्या होता है कि हमें पुलिस किसी से डरने की आवश्यकता नहीं है, किसी भी ऐसी चीज से घबराने की आवश्यकता नहीं जहां पर आप अकेले पड़ जाते हैं। हालांकि मंतव्य हमेशा अच्छा रहेगा और गलत व्यक्तियों को हम इन चीजों से दूर भी रखेंगे। जिसका आचरण शुद्ध नहीं है उसको पद से हटाया भी जा सकता है। लेकिन आपको ना सिर्फ अब डरने की आवश्यकता समाप्त हो जाएगी, आपके अंदर confidence बढ़ेगा और आपका जो एक समूह तैयार होगा वो आपके साथ उसी तरह खड़ा रहेगा जैसे भगवान राम के साथ उनकी सेना खड़ी थी। तो यह तो हो गई सामान्य बात। इसके अलावा यहाँ शाखा में ही आपको प्रतिदिन देशभक्ति, राष्ट्र प्रेम, अपने देश के लिए और समाज के लिए नियमित होकर कार्य करना, अपने सनातन धर्म का प्रचार और प्रसार करना, भारत को एक विश्व शिखर पर पहुंचाने के लिए सनातन हिंदू बनाने की दिशा में कार्य करना, यह महत्वपूर्ण कार्य आपको वहां पे सिखाया जाएगा। देखिए, कई लोगों के मन में यह प्रश्न इसी बात से तुरंत आ जाएगा कि हम तो मुस्लिम हैं या फिर हम ईसाई हैं या फिर हम सिख हैं, बौद्ध हैं, जैनी हैं। देखिए, सोचने का दायरा अलग है। हमारा संविधान भी बहुत सारी चीजों में सीधे-सीधे ये कहता है कि हमारा जो देश है वह एक हिंदू राष्ट्र ही है। हिंदू राष्ट्र का मतलब है कि हम एक परिधि में रहने वाले वह लोग हैं जो अपने माँ-बाप की इज्जत करते हैं, हम अपने बूढ़े बुजुर्गों को सम्मान देते हैं, हम अपनी पूजा पद्धतियां करते हैं। हम ऐसे नहीं हैं कि हम परिवारवाद को लेकर के चलते हैं, अपने परिवार के लिए जीवन जीते हैं। हालांकि हमारा परिवार ही पूरा हमारा देश है, लेकिन हम अपने परिवार और देश को लेकर साथ में चलते हैं। अगर आप विदेश में चले जाएंगे कहीं तो आपको खुद नहीं पता कि मैं किसका पति है, ना कोई किसी की सही प्रकार से पत्नी है, ना कोई किसी का सही प्रकार से पुत्र है या पुत्री है। तो ये समाज जो हमारे हिंदू संस्कार हैं वह केवल संस्कारों की वजह से ही है। इसीलिए हिंदुस्तान में या हमारे देश की परिधि में रहने वाला हर एक व्यक्ति वो जो है वो हिंदू ही है और इसी हिंदू राष्ट्र को हमको आगे बढ़ाना है, जिसमें अच्छाइयां ही अच्छाइयां भरी हैं, जिसमें एक दूसरे के प्रति परोपकार है, एक दूसरे के प्रति trust है, एक दूसरे के प्रति कल्याण की भावना मौजूद है। तो यही ऐसा ही राष्ट्र हमको बनाना है। देखिए, अगला नियम इसमें यह है कि आपके जो आप जिसी पद पे वहां होते हैं तो आप उस पद के कारण जो भी आपसे वहां लोग जुड़े हुए हैं, जिनको आप रोज जाना जोड़ने की कोशिश करेंगे उस शाखा के माध्यम से या फिर उस trust के माध्यम से, एनजीओ में आपने लोगों को बुलाना है। और उसके अलावा आप कम से कम उस जगह लोगों के पास मिलने जुलने अवश्य जाएं, उन पर चाय पीने के लिए जाइए और उनके साथ मित्रता का व्यवहार कीजिए, ऑफलाइन तरीके से भी उनसे जुड़ जाइए ताकि आपकी बात को अच्छी तरह सुनेंगे और उनको आपको जोड़ना है, अच्छी अच्छी बातें सिखानी है। कुछ चीजों के लिए यहाँ पर पहले ही मैं कह रहा हूँ, शपथ तरीके से आपको काम करना होगा। जैसे कि आप कोई भी राष्ट्र विरोधी चीज नहीं करेंगे जिसकी वजह से राष्ट्र टूटता हो, हिंदू समाज टूटता हो, जिसकी वजह से आप कमजोर पड़ते हो, जिसकी वजह से आप में विखंडन आता हो, ऐसी कोई चीज आप नहीं करेंगे और आज से मानना छोड़ देंगे। जिसमें क्या-क्या है, इसमें है आप जाति व्यवस्था, जात पात को नहीं मानेंगे, आप धर्म की जो विडंबनाएं हैं उनको नहीं मानेंगे, आप क्षेत्रवाद यानी कि फलाना कुछ दूसरे जगह का रहने वाला है, मैं इस जगह का रहने वाला हूं तो मैं अलग हूं उससे, ये नहीं मानेंगे। भाषावाद यानी कि उसकी भाषा दूसरी है, मेरी भाषा दूसरी है, इस चीज को नहीं मानेंगे। आप भाई भतीजावाद यानी कि मेरा रिश्तेदार है तो मैं इसको ज्यादा महत्व दे रहा हूं और जो मेरा रिश्तेदार नहीं है मैं उसे ज्यादा महत्व नहीं दूंगा, मेरे से वो दूरी बनाए रहते हैं। हम अपने ही देश में अल्पसंख्यक हो जाते हैं। ठीक वैसे ही जैसे कि अगर हम किसी के पास मिले जाते हैं तो जब हम उसकी जाति से उसको पुकारते हैं तो फिर वो हमसे अलग हो जाता है, क्योंकि उसकी जाति कोई और है और मेरी जाति कोई और है। तो आज से जाति व्यवस्था को हम नहीं मानेंगे। जाति व्यवस्था का नहीं मानने का मतलब यह है कि आप जाति को इसलिए नहीं स्वीकार कर रहे हैं ताकि वह आपके और उसके बीच में विभेद पैदा कर रही है। आप एक दूसरे को अलग दृष्टि से देख रहे हैं। आप सिर्फ उसे सनातनी हिंदू की दृष्टि से ही देखेंगे। व्यक्ति वो भी सनातनी है, मैं भी सनातनी हूं, तो इसलिए हम दोनों एक है। जाति व्यवस्था को हम इसीलिए यहाँ पर नहीं मान रहे हैं। चीजों को गहराई से आप इस बात को समझिए। एक्सरसाइज करा के आपके बौद्धिक गतिविधि को यानी अधिकतम सोच रखते हुए, अपने विचारों को स्पष्ट करते हुए और हिंदू धर्म की प्रचार प्रसार को आपको करना ही है, समझाना ही है। इसके अलावा trust के सदस्यों का आध्यात्मिक बल जो बढ़ेगा वो तो आपको पता ही है। आध्यात्मिक बल बढ़ाने के लिए मेडिटेशन यानी कि ध्यान, और इसके अलावा जो भी मैं मंत्र जाप, साधना, माता की भक्ति इत्यादि सिखाता हूँ, यह सारी चीजें आप वहां पर सिखाएंगे जो भी नए सदस्य आप लोग जुड़ेंगे। तो ये है मूल बातें। इसके अलावा आप धन कैसे कमाएंगे यह केवल पदाधिकारियों को बताया जाएगा, उनके लिए एक अलग ही नियमावली होगी, अलग ही सिस्टम होगा। तो पहला स्टेप यही है कि आप सबसे पहले ट्रस्ट से जुड़िए। ट्रस्ट की सदस्यता वार्षिक का मैंने जो न्यूनतम राशि रखी है वो मात्र पाँच सौ रुपए है। पाँच सौ रुपए में आप इस ट्रस्ट के सदस्य बन सकते हैं। मैं चाहता हूं जितने ज्यादा लोग जुड़े उतना ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आप बहुत भाग्यशाली हैं कि माता पराशक्ति की कृपा आप पर हो रही है, जिसको अगर आप मना करते हैं तो आपसे बड़ा मूर्ख कोई भी नहीं है। सामने से आप वो पहले व्यक्ति हैं जो उस संस्था में प्रवेश कर रहा है जो देश भर में अच्छे कार्यों को करना चाहती है। माता की कृपा प्राप्त करने का आपका कल्याण में उद्देश्य आपको मिल रहा है। तो अवश्य ही सबसे पहले ट्रस्ट में जुड़िए। जब आप ट्रस्ट में जुड़ जाएंगे, गतिविधियों को समझने लगेंगे, उसके बाद फिर हम दूसरा चरण स्टार्ट करेंगे जिसको हम पदाधिकारी गण कहते हैं। पदाधिकारी हम जब बनाएंगे तो उन पदाधिकारियों में आपको जो पद मिलेगा, आप हो सकता है आप किसी जिले के अध्यक्ष हैं तो आपके नियंत्रण में वह पूरा जिला होगा। उस जिले में जितनी भी शाखाएं लग रही होंगी वो आपके नियंत्रण में होंगी। आप उनको निर्धारित करेंगे, उनको समझाएंगे कैसे करना है, क्या करना है, किस तरह से करना है, और सारे लोग आपका सम्मान करेंगे। जब एक किसी भी जिले का या तहसील का अध्यक्ष या फिर गांव का भी अध्यक्ष हो कहीं पर जाता है, मोहल्ले का भी अध्यक्ष कहीं पर जाता है, तो उसका बड़ा सम्मान होता है। उसे लोग फूल मालाएं पहनाते हैं, लोग उसका आदर करते हैं। उसके पास लोग जब जाते हैं तो एक अलग ही इज्जत उसे प्राप्त होती है। वह जब किसी घर में चाय पीने भी जाता के लिए भी आप सभी तैयार रहिए, क्योंकि मौका सिर्फ एक बार आता है, बार बार नहीं आता। कहीं ऐसा ना हो कि आप ही के जिले का शाखा का कोई व्यक्ति आपके ऊपर आ जाए, क्योंकि अभी यह चीज खुली है, यानी कि शुरुआत। जब चीज बढ़ जाएगी तो फिर उसमें बहुत सारे प्रतिबंध लग जाते हैं और जो व्यक्ति स्थापित हो जाता है उसके नीचे ही आप आते हो। तो इस चीज को समझते हुए कि ट्रस्ट को क्यों बनाया गया है, यह एक एनजीओ क्यों बनाया गया है, इस एनजीओ के माध्यम से हम अपना समाज का हर प्रकार से, यानी कि शारीरिक रूप से, बौद्धिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से और सामर्थ्य बढ़ाने के लिए हम इस ट्रस्ट का निर्माण कर रहे हैं। और इस ट्रस्ट के माध्यम से हम प्रत्येक जन जन तक पहुंचकर सभी का कल्याण करेंगे। इसके अलावा कुछ नियमावली पहले भी मैंने बताई थी शुरुआत में, लेकिन उसमें फेरबदल किया जाएगा। वो जो है बातें जो बताई गई थी उस वक्त वो धर्म रहस्य मेंबर्स वीडियो में बताई गई थी। तो जो लोग भी धर्म रहस्य मेंबरशिप ज्वाइन करना चाहते हैं आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि धर्म रहस्य मेंबरशिप वाले वीडियो उन्हें देखने को मिले। उसमें काफी कुछ और भी जाते बातें पहले बताई गई थी। तो ये थी जानकारी, सामान्य जानकारी हमारे ट्रस्ट के बारे में। तो आप जो अकाउंट नंबर दिया गया है इसमें मात्र पाँच सौ रुपए की धनराशि जमा करके जुड़ सकते हैं ट्रस्ट से और यहाँ आप सदस्य बन सकते हैं। इसके बाद हम लोग अगला चरण लेंगे जब हम पदाधिकारी आगे बनाएंगे, तो फिर माता पराशक्ति के मंदिर के लिए शुरुआत में यह धनराशि इकट्ठा करने का एक तरीका है जिसमें हम पदाधिकारियों के माध्यम से हो या फिर सदस्यों के माध्यम से हो धनराशि इकट्ठा कर रहे हैं ताकि हम एक माता का मंदिर बनवा सके, उनके लिए एक स्थान खोज सके जहां पर जाकर के हम इन चीजों को और आगे बढ़ा सके। और ये चीजें और आगे तक जाएंगी। जैसे कि मैंने कहा कि आप भी बाद में अगर ये चीज और विकसित होती जाती है और बढ़ती जाती है तो स्वयं आप भी अपने अपने क्षेत्रों में माता के मंदिरों का निर्माण कराएंगे और वही गतिविधियां करेंगे जो गतिविधि मैं कर रहा हूँ। आशा करता हूँ कि आपको मेरी बात अच्छी प्रकार समझ में आई होगी और माता की कृपा आप पर अवश्य हुई होगी। तो अवश्य ही इस हमारे ध्येय से जुड़िए, हमारे उद्देश्य से जुड़िए और सभी लोग एक साथ आइए। आप सभी का दिन मंगलमय हो। जय मां पराशक्ति।